हेलो एवरीवन, मैं हरप्रीत आप सभी का स्वागत करता हूं AgriStar के इस यूट्यूब चैनल में। आज हमारा ये तीसरा वीडियो है किसके ऊपर, कुछ important terms and data related to agriculture के ऊपर। तो बिना किसी देरी किए हम शुरू करते हैं अपने टेबल्स की ओर, अपने डाटे की ओर। उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। अगर आपको वीडियो भी अच्छा लगता है तो उसको भी लाइक करना मत भूलेगा। तो चलिए यार शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। पहले तो पढ़ने वाले हैं types of drought according to annual rainfall, ठीक। उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं इनफिल्ट्रेशन रेट का जो डेटा है वो पढ़ने वाले हैं। फिर पढ़ने वाले हैं हम seed multiplication ratio of crop. फिर पढ़ने वाले हैं released varieties of improved quality, फिर रोटेशनल इंटेंसिटी। इन सभी का हम डेटा पढ़ने वाले हैं। जो इम्पोर्टेंट डेटा है वही मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ, तो आप बने रहिए मेरे साथ अंत तक, ठीक है। उम्मीद करूँगा कि आपको बहुत कुछ सीखने को नया मिलेगा, ठीक। चलो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, types of drought according to annual rainfall. तो इसका डेटा है <clears throat> स्लाइटली ड्रोट किसको ए, कहा जाता है, अगर annual rainfall less than 11 to 25 percent of the normal rainfall हो तो उसको कंसीडर किया जाता है स्लाइटली ड्रोट को, स्लाइटली ड्रोट के अंडर, ठीक। फिर आता है मॉडरेटली ड्रॉट, जब लेस देन 26 से 50 परसेंट हो नॉर्मल रेनफॉल से तो कितना होता है, तो उसको क्या बोला जाता है, मॉडरेटली ड्रॉट। फिर आता है severe drought less than 50 percent, फिर meteorological drought less than 75 percent of the normal rain. ये था हमारा ड्रॉट के ऊपर जो टेबल जो इम्पोर्टेंट है, ठीक। आप इसको नोट कर लेना, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, बट मैं तो आपसे उम्मीद करता हूं कि आप नोट करेंगे, क्योंकि नोट की गई चीज़ कभी भूलती नहीं, स्क्रीनशॉट हम कभी देखते नहीं, ठीक। चलूँ आगे, चलो अब बात करते हैं हम इन्फिल्ट्रेशन रेट की, ठीक। इन्फिल्ट्रेशन रेट सबसे पहले इधर आप देखो एक मिनट, हम्म, पेन क्यों नहीं आया अभी तक, आ जा पेन, हाँ अब आ गया। इन्फिल्ट्रेशन रेट, इन्फिल्ट्रेशन रेट का इधर पहले हम टाइप्स, फिर इन्फिल्ट्रेशन कितने सेंटीमीटर पर आवर हो रही है, तो फिर हम बात करेंगे कौन सी सॉइल में कितना इन्फिल्ट्रेशन कितने सेंटीमीटर पर आवर है, ठीक, कौन सी सॉइल है वो। सबसे पहले जो सबसे कम किस सॉइल में होती है? वेरी क्ले सॉइल, जो बहुत कम्पैक्ट होती है। क्ले सॉइल आपको पता है ना, जो बहुत कम्पैक्ट होती है, बट उसमें माइक्रोपोर सबसे ज़्यादा होते हैं, तो उसमें इन्फिल्ट्रेशन रेट कितना होता है? Less than 0.25 centimetre per hour. ठीक, फिर आता है हमारे पास स्लो इन्फिल्ट्रेशन। तो अगर वैल्यू लाइज करें 0.25 से लेकर 1.25 तक, तो वो सॉइल कौन सी होती है? सॉइल विद हाई क्ले। ठीक, फिर आता है मॉडरेट, 1.25 से 2.5 सैंडी लोम सॉइल। फिर आता है रैपिड, अगर infiltration rate greater than 2.5 centimetre per hour हो तो फिर उसको बोला जाता है डीप सैंड सिल्ट सॉइल। वो कौन सी सॉइल में होती है? Deep sand silt soil, sandy, sandy soil है। ठीक, चलूँ आगे। अब बात करते हैं seed multiplication ratio of crop. एक सीड लगाने से हमें कितने सीड की प्राप्ति होती है? सपोज़ मैं गेहूं की बात करूं, ठीक, गेहूं पता है ना, wheat, wheat की बात करूं, अगर मैं wheat का एक सीड लगाता हूं तो उसके जो प्लांट, प्लांट में एवरेज बात करूं तो कितने सीड लगते हैं? एवरेजली बात करूं तो कितने जो लगते हैं वो हम कह सकते हैं ट्वेंटी। एक सीड के प्लांट से हम ट्वेंटी सीड्स और भी प्राप्त कर सकते हैं। समझ लगी? सपोज़ मैं एक पोटैटो की सोइंग करूं, एक पोटैटो की सोइंग करूं, उस पोटैटो के पोटैटो से मुझे कितने और पोटैटो नए प्राप्त हो सकते हैं? वो है चार। इस चीज़ को हम क्या कहते हैं? Seed multiplication ratio of crops. इसका टेबल है ये। पैडी, पैडी अगर एक हम पैडी की फसल ग्रो करें तो उसका सीड मल्टीप्लिकेशन रेशो होता है एक सीड से हम 80 सीड और प्राप्त कर सकते हैं सिंपल पैडी। पैडी हाइब्रिड की बात करूं, एक से एक ग्रो करें तो 100। ठीक, wheat की बात करूं वन अनुपात ट्वेंटी, पोटैटो की बात करूं one ratio four, chickpea one ratio ten, groundnut one ratio eight, maize one ratio eighty, cotton one ratio fifty, bajra one ratio two hundred, oats one ratio fifteen.
तो ये थे हमारे सीड सीड मल्टीप्लिकेशन रेशो। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है, चाहे आप I B P S A F O की प्रेपरेशन कर रहे हो, चाहे आप ICAR P G के लिए प्रेपरेशन कर रहे हो, चाहे jrf, कोई भी एग्ज़ाम है उसमें अक्सर ही agronomy के अंडर आता है ये, ठीक। agronomy कह लो या फिर जनरल में कह लो, तो उसके अंडर ये हमसे पूछ लिया जाता है, ठीक। आपसे क्वेश्चन आ सकता है ऐसे question, what is the what is the seed seed multiplication application ratio of ratio of bajra. तो ऑप्शंस हैं one ratio eighty, option B is one ratio twenty, option C is one ratio fifty, option D is one ratio two hundred. तो आप कौन सी ऑप्शन चूज़ करनी है? तो हमारा सिंपली ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, ठीक। अब बात करते हैं released variety of improved quality. कुछ हम इम्प्रूव्ड करैक्टर जो कौन-कौन सी क्रॉप के इम्प्रूव किए गए हैं तो उनकी कुछ वैरायटीज़ के बारे में हम बात करने वाले हैं। रीसेंट डाटा है, नोट कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। क्रॉप कौन सी है? मेज़। मेज़ में करैक्टर कौन सा इम्प्रूव किया गया है? उसमें लाइजिन कंटेंट को बढ़ाया गया है, ठीक। लाइजिन होता है, मे बी प्रोटीन होता है, लाइजिन प्रोटीन को इंक्रीज़ किया गया है। तो वैरायटीज़ कौन कौन सी हैं उसकी? प्रोटीना, शक्ति, रतन। फिर आता है हमारा sugarcane. sugarcane में सुक्रोज कंटेंट जो उसकी मिठास है उसको बढ़ाया गया है। कौन कौन सी वैरायटी है? C O six seventy one, six eight zero six, C O seven three one four, C O double seven zero four. अब बात करते हैं बार्ले की। बार्ले का, बार्ले में कौन सी Quality को इम्प्रूव किया गया है? माल्टिंग Quality. तो इसकी वैरायटीज़ है करण 15, करण 92, करण 80। सोयाबीन के अंदर बात करें तो high protein and oil content को इंक्रीज़ किया गया है, ठीक। प्रोटीन और ऑयल कंटेंट को बढ़ाया गया है। कौन सी वैरायटी में? ली वैरायटी। इसमें प्रोटीन कंटेंट है 43 से 45, ऑयल कंटेंट है 23 से लेकर 25। फिर बात करते हैं रेप सीड की। रेप सीड में कंटेंट हाई ऑयल का बढ़ाया गया है, तो कौन सी वैरायटी में? के एटी एट। इसमें ऑयल कितना है? 48.8%।
तो चलूँ आगे, अब ले लिया स्क्रीनशॉट। यार मेरी आपसे ना यही एक्सपेक्टेशन है कि आप साथ साथ प्लीज़ याद कर लेना, ठीक है। आपके लिए बेनिफिशियल है ये, ऐसे नहीं मैं वीडियो बनाता, मेरा भी टाइम जाता है इसमें डाटा कलेक्शन में, ठीक। फिर इसको स्लाइड में बनाता हूँ, टाइप करता हूँ, फिर आपके सामने वॉइस ओवर भी करता हूँ और फिर मैं यूट्यूब पर डालता हूँ। ऐसे सीधा वीडियो नहीं, ऐसे स्लाइडें उठाई और डाल दी, उसके लिए सोर्स ढूंढना पड़ता है यार, है ना, मेहनत लगती है। तो आप लाइक वाइक कर दिया करें, ठीक, बाकी आपकी मर्जी। अब बात करते हैं रोटेशनल इंटेंसिटी की। रोटेशनल इंटेंसिटी का जो डाटा है वो लेकर आता हूँ मैं। क्रॉपिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग रोटेशनल इंटेंसिटी हम उसके बारे में जिक्र करेंगे। शिफ्टिंग कल्टीवेशन की रोटेशनल इंटेंसिटी होती है लेस देन 33। फैलो और ले सिस्टम का होता है 33 से 66%। परमानेंट कल्टीवेशन का होता है 66 से 100%। मल्टीपल क्रॉपिंग का होता है ग्रेटर देन 100। तो गाइज़ ये तो थे आज के कुछ इम्पोर्टेंट डाटा रिलेटेड जो भी हमने पॉइंट डिस्कशन किए, बहुत इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। टिल देन मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम एंड गॉड ब्लेस यू।